नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं Rakesh Kumar Pathak Shivani astro channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि मैं पिछली वीडियो से आपको संतान के विषय में पढ़ा रहा हूं कि हमको कि कुंडली देख के कोई ऐसे ही नहीं बोल देना चाहिए कि संतान होने में प्रॉब्लम है। बहुत चीजें उसके लिए देखनी पड़ती हैं। लगन से पंचम देखना पड़ता है, चंद्र से पंचम देखना पड़ता है, बृहस्पति देखना पड़ता है। वो सब चीज देखने के बाद ही हम एक किसी निर्णय पर पहुंचते हैं कि संतान का योग है अथवा नहीं। तो ये जितने भी पीछे योग मैंने आपको बताए ये सब शास्त्रों अनुसार हैं, जो बिल्कुल फल दीपिका में दिए हुए हैं, आप इनको पढ़ सकते हैं। और इन्हीं के कंटिन्यूएशन में मैं आगे आपको कुछ योग और बता रहा हूं जो शास्त्रों में दिए गए। वो क्या बोलते हैं? वो कहते हैं सूर्य नान्य युते सुतक्ष सहिते चंद्रस्य गेहे स्थिते। वो कहता है कि सूर्य अकेला ही कर्क राशि में स्थित होकर पांचवें घर में। कर्क राशि क्या है? कर्क राशि का मैंने बताया था पीछे आपको, अगर आपने लास्ट वीडियो देखी हो तो उसमें मैंने कर्क राशि के बारे में बताया कि वो अल्पसुत राशि है। इसको मैं स्क्रीन को पूरा आपके सामने बड़ा कर देता हूं ताकि समझने में आपको आसानी रहे। तो कर्क राशि जो होती है वो अल्पसुत राशि होती है। तो ये कहते हैं कि सूर्य यदि अकेला ही कर्क राशि में बैठा हो, पांचवें घर में हो, स्थित होकर पांचवें घर में हो, मंगल अकेला कर्क राशि में पंचम में हो, या या तो सूर्य अकेला ही कर्क राशि में पंचम भाव में हो, या पंचम भाव में कर्क राशि में मंगल हो, या पंचम भाव में कर्क राशि में शुक्र हो, तो दूसरा विवाह करने पर संतान की प्राप्ति। क्योंकि कर्क राशि, वृष राशि, सिंह राशि, कन्या और वृश्चिक, ये राशि अल्पसुत राशि हैं। कर्क, वृष, सिंह, कन्या और वृश्चिक ये अल्पसुत राशि हैं, यानी ऐसे में संतान कमी होती है अगर ये राशियां पांचवें भाव। यदि कर्क राशि का बुध अकेला पंचम में हो तो क्या होगा? थोड़ी संतान। बुध अगर पंचम भाव में बैठा है तो थोड़ी संतान हो। कर्क राशि का होके शनि अगर पंचम स्थान में बैठा है, ये सारे ग्रहों के बारे में दी। राशि पांचवें भाव में कर्क आपने फिक्स कर ली, अब कौन सा ग्रह वहां बैठा हो उसके बारे में बताया। अगर सूर्य बैठा है, मंगल बैठा है या शुक्र बैठा, तो दूसरा विवाह करने पर संतान की प्राप्ति। यदि शनि बैठा है तो बहुत संतान हो, यदि बुध बैठा है तो थोड़ी संतान हो। यदि स्वयं राशि का चंद्रमा पंचम स्थान में हो, यानी कर्क राशि का स्वामी ही चंद्रमा पंचम स्थान में आ गया और चंद्रमा के साथ में कोई दूसरा ग्रह ना हो तो पुत्र प्राप्त। किंतु यदि अकेला बृहस्पति अपनी उच्च राशि में स्थित हो, बृहस्पति की उच्च राशि होती है कर्क, तो पंचम में हो तो जातक के बहुत सी कन्या हो, संतान तो होती है लेकिन कन्या, ये आप थोड़ा लगा के देखिएगा कुंडली के अंदर तो आपको सब बड़ा फायदा मिलेगा। अगर कर्क राशि का शनि अकेला पंचम में हो तो पुत्र पैदा, कर्क राशि का चंद्रमा अगर पंचम स्थान में हो और उसको कोई अशुभ ग्रह ना देखता हो, ना अशुभ ग्रह कोई साथ बैठा हो तो थोड़े पुत्र होते हैं, लेकिन किंतु यदि बृहस्पति कर्क राशि का होके पंचम स्थान में बैठा हो, उच्च राशि का होके, तो जातक के बहुत सी कन्या। एक नियम। दूसरा नियम क्या है? सुखास्त दशमे स्थिति शुभ काव्य शीतान शुभी। ये क्या बोलते हैं? नीचे कहता है कि नीचे चार योग दिए गए हैं, इन चारों में से कोई भी योग अगर होगा कुंडली के अंदर तो जातक का वंश आगे नहीं चलता। व्यायाम अष्टतनयो देश शुभगेशु वंशक्षय।
यानी चतुर्थ में अशुभ ग्रह हो, सातवें में शुक्र हो और दसवें घर में चंद्रमा। बहुत सिंपल सिद्धांत है सर ये, जो आपको याद करने पड़े, कहीं इनको नोट करके रख लीजिए। कुंडली देखते वक्त एक नजर इन पे जरूर डालें कि चौथे भाव में अशुभ ग्रह बैठे, मंगल है, शनि है, राहु है या केतु है या सूर्य है, सातवें घर में शुक्र है और दसवें घर में चंद्रमा है, तो ऐसे में जातक का वंश आगे नहीं चलता। पहले, पांचवें, आठवें और बारहवें भाव में अगर अशुभ ग्रह बैठे हों, पहले, पांचवें, आठवें तथा बारहवें भाव में अगर अशुभ ग्रह हो, कम से कम तीन भाव में अशुभ ग्रह होने, चार में अशुभ ग्रह कौन से? सूर्य, शनि, मंगल, राहु के। तो अगर ये बैठे हैं तो संतान जातक का वश वंश आगे। सातवें घर में बुध हो, सातवां घर जो विवाह का घर होता है उसमें बुध हो और शुक्र हो, बृहस्पति पांचवें हो और क्रूर ग्रह चौथे घर में हो। क्रूर ग्रह तो वही चारों ग्रह जो आपको बताए हैं, पाप ग्रह जिनको बोल देते हैं। अगर क्रूर ग्रह चौथे घर में हो तो भी जातक का वंश आगे नहीं चलता। चंद्रमा पांचवें हो और पहले, आठवें तथा बारहवें घर में पाप ग्रह, पहले, आठवें और बारहवें घर में, ये तो पहले ही बोला गया है कि पहले, आठवें और बारहवें घर में, उसमें पहला पंचम भी इस्तेमाल कर लिया कि पहला, पंचम, आठवें और बारहवें भाव में यदि पाप ग्रह हो, उनमें से तीन में अगर पाप ग्रह हो तो संतान नहीं होती, जातक का वंश आगे नहीं चलता। इसी प्रकार चंद्रमा अगर पांचवें घर में है और पहले, आठवें तथा बारहवें घर में पाप ग्रह बैठे हैं तो भी जातक का वंश आगे नहीं चलता। फिर कहते हैं दो योग और बताए हैं जिससे जातक के संतान नहीं होती, या अगर होती भी है तो संतान के कारण कलेश होता। पापे लगने लगन पे पुत्र संस्थे धिये बोयम वेश्मनी नंदावन पुत्र ओय शक्के पुत्र गे सूर्य द्रस्ते चंद्र पुत्र कलेश भाके स्यादु सुनु। ये क्या बोलते हैं? ये कहते हैं पाप ग्रह लगन में हो, लग्नेश पंचम में हो, लग्नेश जो है हमारी कुंडली का वो पंचम भाव में चला गया, तो लग्नेश जिस भाव में जाएगा उस भाव की वृद्धि करेगा, तो ये तो अच्छा हुआ कि लग्नेश पंचम में गया। पाप ग्रह लगन में आ गया और पंचमेश तीसरे घर में चला गया और चंद्रमा चौथे घर में, इस योग से पुत्र नहीं होता, संतान नहीं। ये भी कुंडली में आप अगर पाप ग्रह लगन में हो, लग्नेश पंचम में हो और पंचमेश तीसरे घर में हो और चंद्रमा चौथे घर में बैठा है किसी अंदर, तो संतान नहीं होती, और अगर होती है तो वो हमेशा कलेश रखती है घर के, वो अच्छी संतान नहीं। शास्त्रों में तो ये दिया गया है कि पुत्र नहीं लेकिन संतान। इसके बाद दिखाते हैं मांदम सुक्तक्षम, ये कहता है कि नीचे भी दो योग दिए गए, ये कैसे योग बताते हैं? इन दोनों योगों में से यदि कोई योग हो तो जातक के औरस पुत्र नहीं होता, किंतु वह पुत्र गोद लेता है। औरस पुत्र मतलब जो अपनी पत्नी से ना, अगर जो योग नीचे ये दिए हुए हैं इन दोनों योगों में से कोई भी योग कुंडली में होगा तो जातक के अपनी संतान नहीं होती, वह संतान गोद ले ले। क्या योग है? कहते हैं यदि पंचम भाव पर मिथुन, कन्या, मकर या कुंभ राशि हो, पंचम भाव में मिथुन, कन्या, मकर या कुंभ राशि हो और शनि वहां बैठा हो या मांदी वहां हो, आपने गुलिक और मांदी दोनों शब्दों का नाम सुना होगा, मैं अलग से वीडियो में आपको बताऊंगा कि मांदी क्या होता है, एक अलग से वीडियो में बता दूं। लेकिन आप याद रखिए कि मांदी या शनि वहां बैठे हों या पंचम को देखते हैं, पंचम भाव में कौन सी राशि होनी चाहिए?
मिथुन राशि हो, कन्या राशि हो, मकर राशि हो या कुंभ राशि, और मांदी या शनि या तो वहां बैठ जाएं या उसको देखें तो भी जातक के अपनी संतान नहीं होती, वह संतान गोद। यदि पंचमेश निर्बल हो और लग्नेश और सप्तमेश से कोई संबंध न, पंचम भाव का स्वामी निर्बल हो, पाप ग्रहों से ग्रस्त हो, पाप ग्रहों से युक्त हो, या पंचम भाव का स्वामी पाप कतरी में बैठा हो और लग्नेश से और सप्तमेश से कोई संबंध ना करे, सप्तमेश और लग्नेश, लगन का स्वामी और सप्तम भाव का स्वामी से कोई संबंध ना हो उसका, पंचमेश का, तो भी इंसान के अपनी संतान होती, उसे संतान गोद। एक और श्लोक मैं आपको बताता हूं, नीचारी मुड़े पते सुतेशे, ये क्या कहते हैं? नीचारी मुढ़ो पगते सुतेशे। यदि पांचवें घर का मालिक नीच राशि में, पांचवें घर का स्वामी कोई भी हो सकता है, मान लिया मंगल है और मंगल वहां पांचवें घर में, कर्क राशि है तो मंगल वहां नीच राशि में हो गया। पांचवें घर का मालिक नीच राशि में हो या पांचवें घर का मालिक शुक्र है और वो कहीं भी अपनी नीच राशि में बैठा हो या शत्रु राशि में बैठा हुआ है या अस्त है या छठे आठवें बारहवें भाव के स्वामी के साथ, तो संतान नहीं। पांचवें घर का स्वामी, देखिए छठे आठवें और बारहवें भाव के स्वामी जिस घर में बैठेंगे उस घर की हानि, जिस ग्रह के साथ बैठेंगे उस ग्रह के कारकत्वों की हानि करेंगे और उस ग्रह से जो संबंध सजीव है उसकी भी हानि वो लोग करते। तो यदि पंचमेश के साथ, यदि पंचमेश के साथ छठे भाव का स्वामी, आठवें भाव का स्वामी या व्यय भाव का स्वामी बैठ गया तो संतान को परेशानी करता है संतान। या पंचमेश नीच राशि में चला गया, शत्रु राशि में चला गया या सूर्य से अस्त हो गया तो भी ये प्रॉब्लम हो। किंतु यदि पंचमेश और पंचम भाव को शुभ ग्रह देखें, लेकिन यदि ये सब तो है लेकिन पंचम भाव को शुभ ग्रह देखते हैं या पंचमेश को शुभ ग्रह देखते हैं दो या दो से, तो संतान कम से कम नष्ट। तो ये थे कुछ श्लोक जो मैंने आपको बताए, बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक हैं, इन सबको याद रखिएगा, इन वीडियोस को बार बार देखिएगा और कुंडली में जरूर इन्हें लगाइएगा नियम, आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट रिजल्ट। और इसके अलावा हम लोग क्लासेस स्टार्ट करने जा रहे हैं एडवांस एस्ट्रोलॉजी की, एस्ट्रोलॉजिकल रेमेडीज की, टैरो कार्ड की। जो लोग भी इच्छुक हैं तो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब। इसके अलावा मैं एक बात और बोलना चाहता हूं कि मैंने एक क्लास और लेना चाहता हूं मैं, जिसमें आप लोगों के एस्ट्रोलॉजी से संबंधित कमेंट्स आए, लेकिन एस्ट्रोलॉजी से संबंधित वो होने चाहिए, मतलब उसमें किसी कुंडली का डिस्कशन वगैरह ना हो। आपकी एस्ट्रोलॉजिकल थ्योरी से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम्स हो तो वो आप कमेंट्स में लिख के भेज दीजिए, मैं उनको इकट्ठा करके और बीच में आने वाले मंथ में, मार्च के महीने में एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपके सारे सभी कमेंट्स के उत्तर उसके अंदर हो गए। धन्यवाद। जय श्री।